अभी मैं आप सभी के साथ में अपना प्रॉफिट प्रॉफिट का जो रनिंग स्टेटमेंट है वो शेयर कर रहा हूँ कि अभी राइट नाउ कितना प्रॉफिट चल रहा है और जो मैंने पोजीशंस ली हुई है वो किस तरीके से वर्क कर रही है अभी स्टॉक मार्केट में। तो अभी सैंतीस हज़ार का तो प्रॉफिट है, बट इन रियलिटी देखें दोस्तों तो जो मैंने profit book किया है वो है सात हज़ार रुपये का प्रॉफिट। कितना? सेवन थाउजेंड का अभी बुक किया है और इससे पहले मैंने एक दो दिन पहले दोस्तों करीब साढ़े पाँच हज़ार रुपये का profit book कर लिया था, ठीक है, बुक कर, कर लिया। अब इस, अब जो मेरा मेन प्रॉफिट है दोस्तों वो सिर्फ अब आने वाले कुछ दिनों में जो है मैं nifty के अक्टूबर मंथ के सत्रह हज़ार के कॉल राइटिंग में जो है बैठा हुआ हूँ, ठीक है। अ, उसकी हेजिंग की हुई है सत्रह हज़ार एक सौ के कॉल को बाई करके। इसकी साथ साथ दोस्तों मैंने जो है छः अक्टूबर के पहले से ही कॉल राइटिंग के ट्रेड्स लिए हुए हैं, जो कि आप देख सकते हो यहाँ पे छः अक्टूबर के सत्रह हज़ार एक सौ के कॉल पे मैंने सत्रह हज़ार दो सौ के कॉल्स को बाई करके हेजिंग की हुई है। तो ये मेरा एक तरीका है ऑप्शन राइटिंग विद हेजिंग का। लेकिन दोस्तों जो मैं, मैंने आपको पिछली वीडियो में एक मैं समझाया, अ, उसमें यही बताने की कोशिश की थी, वो वीडियो थोड़ी उतनी अच्छी क्वालिटी से नहीं आ पाई, बट, अ, कंसेप्ट ये था कि जो मैं तेईस मार्च के जो है अठारह हज़ार के इन द मनी पुट्स लेके बैठा हुआ हूँ, ठीक है, जो मेरी मेन, अ, प्रॉफिटेबल पोजीशंस होगी आज से कई महीनों बाद, ठीक है। तो मेरे को इनको इस ये भले लॉस में जाए ये प्रॉफिट में रहे, मेरे को इसको कैरी इसको होल्ड करना है लॉन्ग टर्म के लिए। अगर ये लॉस में चल जाती है, अभी तो फ़िलहाल मुझे अट्ठाईस हज़ार का प्रॉफिट दिख रहा है, बट मार्केट में अगर कोई बहुत अजी अचानक से उछाल आता है तो मेरे जो ये ऑप्शन राइटिंग के प्रॉफिट्स हैं ये इसको कवर अप करेंगे। तो एक ये मनी मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट करने का एक तरीका है। तो मार्केट जो है दोस्तों, मार्केट में इस तरीके से ही प्रॉफिट बढ़ बनते हैं लंबे टाइम पे। अब दोस्तों मैं ये कहना चाहूँगा कि, अ, Trade Learners के टेलीग्राम चैनल के साथ भी जुड़ जाइए, उससे आपको फ़ायदा होगा। चलिए दोस्तों अभी वीडियो को स्टॉप करता हूँ मैं, ये सिर्फ इन्फॉर्म करने के लिए है कि भाई मैं किस तरीके से अभी रनिंग पोजीशंस में हूँ, किस तरीके से मुझे, अ, प्रॉफिट हो रहा है, तो वो कितना हो रहा है और वो मेरा आगे का क्या प्लान रहेगा, थोड़ा-थोड़ा बताता रहूँगा। इस तरीके से शॉर्ट वीडियोज़ बनाने की कोशिश करूँगा।